Hey friends, welcome to love your look. आज मैं आप लोग को बताऊंगी पल्लू के pleats कैसे बनाएं। ऐसे मेरे पास बहुत सारे कमेंट्स आए थे, तो मैंने सोचा कि पल्लू के pleats पे एक वीडियो बनाया जाए जिससे बहुत सारे लोगों को हेल्प मिल सकेगी। सो, इसके लिए मैंने सिल्क की साड़ी सेलेक्ट की हुई है, आप देख सकते हैं। इसमें पल्लू के pleats बनाना थोड़ा सा टफ होता है। सो, चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको क्या करता है करना है, ये तीन फिंगर जो है थंब और रिंग और लिटिल फिंगर, इन तीनों को इस तरह से एक साथ करके साड़ी के इस कॉर्नर को पकड़ना है, यानी कि पल्लू के इस कॉर्नर को पकड़ना है। और आप जितना चौड़ा चाहें उतना चौड़ा pleats बना सकते हैं। देखो मैं इसे थोड़ा सा और पतला लूँगी क्योंकि मुझे जो शोल्डर का pleats होता है वो थोड़े से पतले pleats के साथ ही अच्छा लगता है। सो पहले pleats की चौड़ाई मैंने इतनी ली हुई, मैं आपको दिखा दूँ। इसके बाद सारे pleats इसके अकॉर्डिंग बनाते जाएंगे। जो आपका सबसे ऊपर का pleats होता है वो सारे pleats के अकॉर्डिंग थोड़ा सा ज़्यादा चौड़ा होता है, जिससे आपके अंदर के सारे pleats जो अनइवन है वो हाइड हो जाए और आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। अब देखिए यहाँ पे मेरे लेफ्ट हैंड में बहुत सारे pleats इकट्ठा हो गए हैं, तो यहाँ से डर रहता है कहीं मेरे pleats छूट ना जाए। इसके लिए आपको क्या करना है कि इस हाथ को मूव नहीं करवाना है जहाँ पे आपने इकट्ठा pleats किया हुआ है, बल्कि दूसरे हाथ को आप मूव करवा के अपने pleats एक एक करके बना सकते हैं। तो अभी आप देख सकते हैं कि सारे pleats मैंने बना लिए हैं। अभी एक बराबर से सारे pleats को पकड़ के यहाँ पे एक सेफ्टी पिन लगा देना है आपको, जिससे आपके pleats इधर उधर ना हो। सो चलिए यहाँ पे मैं एक सेफ्टी पिन लगा लेती हूँ। और सेफ्टी पिन लगाने के बाद बिल्कुल आपने जैसे pleats बनाए हैं बस वही गाइडलाइन आप फॉलो करते जाइए। इधर उधर अपने प्ले pleats को चौड़ा या पतला मत करिए, बस जैसे आपने pleats बनाए हैं वैसे आपको पकड़ते जाना। अब देखिए यहाँ पे मैंने सेफ्टी पिन लगा लिया है। सेफ्टी पिन लगाने के बाद आप खुद ही देख सकते हैं एक एक pleats आपको सामने से नज़र आ रहा है, बस आपको पकड़ते जाना है। अब देखिए सिल्क की साड़ी है तो एक ही बार में बहुत लंबा सा pleats ना पकड़ ले, आप थोड़े थोड़े पार्ट्स में डिवाइड करके इसको इस तरह से पकड़ें तो बिल्कुल आसानी से आप अरेंज कर ले जाएंगे। तो यहाँ पे मैंने इतने पार्ट में पहले पकड़ लिया, बस ऐसे छोटे छोटे पार्ट्स में आपको पकड़ते जाना है। तो एक बार मैं और यहाँ पे पकड़ लूँगी। पकड़ने के बाद इसको सीधा मैंने शोल्डर पे रख लिया है। देखिए अभी पल्लू बहुत ज़्यादा छोटा है, थोड़ा सा और बड़ा चाहिए। तो शोल्डर पे रखने के बाद मेरे दोनों हाथ फ्री हो चुके हैं और मैं अपने दोनों हाथों का यूज़ कर सकती हूँ pleats बनाने में। बस आपको वही गाइडलाइन फॉलो करते जाना है, बिल्कुल एक ही बार में आप अरेंज कर ले जाएंगे। बहुत सारे लोग ये टेक्निक फॉलो भी करते होंगे, लेकिन ये वीडियो उनके लिए है जो beginners है, जिनको पल्लू बनाने में प्रॉब्लम होती है। सो, मुझे पल्लू का pleats अभी भी थोड़ा सा, इसकी लंबाई मुझे छोटी लग रही है, थोड़ा और पकड़ के मैं इसको अपने शोल्डर पे रखूँगी। और फुल वीडियो देखना है, फुल saree draping का, तो मेरे चैनल पे बहुत सारे वीडियोज़ हैं, आप जाके वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। और यहाँ पे देखिए घुटने से ज़्यादा लंबा मैंने पल्लू ले लिया है और एक बार इसको आगे से मैंने सही कर लिया है। अभी आपको यहाँ पे मैं सेफ्टी पिन लगाते हुए भी दिखाऊंगी, तो चलिए पीछे मुड़ के आपको दिखाती हूँ। देखिए जब भी आप सेफ्टी पिन लगाते हैं शोल्डर पे, तो जो शोल्डर पे ब्लाउज़ की स्टिचिंग होती है ना, उसे थोड़ा सा पीछे होके लगाइए, तो आपको बिल्कुल भी मतलब आप झुके कोई काम करते हैं तो आपको बिल्कुल दिक्कत नहीं होगी। आप सर पे पल्लू लेते हैं तो बार बार पल्लू गिरे न, गिरेगा नहीं। बहुत ज़्यादा पीछे नहीं लगाना है आपको, अपने ब्लाउज़ की स्टिचिंग से थोड़ा सा पीछे लगाना है। यहाँ पर मैंने सारे pleats blouse के साथ पकड़ लिए हैं, उसको उल्टा घुमा लिया है, मतलब थोड़ा सा पलट लिया है। पलटने के बाद यहाँ पर अंदर से एक सेफ्टी पिन लगाएंगे। तो ये सेफ्टी पिन आपको अच्छे से लगाना है, नहीं तो क्या होता है कई बार सारे pleats ऐसा लगता है कि फोल्ड हुआ हुआ दिखता है। सो आपको इसको बहुत ही केयरफुली अच्छे से लगा लेना है। छोटा बड़ा कोई सेफ्टी पिन ले सकते हैं जिस हिसाब से आपकी साड़ी हैवी हैवी है तो आप बड़े सेफ्टी पिन का यूज़ कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे मैंने पिन लॉक कर दिया है। अभी आप देखेंगे कि सेफ्टी पिन बिल्कुल अच्छे से लग चुका है, लग ही नहीं रहा कि यहाँ पे सेफ्टी पिन मैंने लगाया हुआ है। सो चलिए आगे की तरफ आपको दिखाती हूँ आपको अभी और कैसे अपने पल्लू को अरेंज करना है, थोड़ा सा मैनेज कैसे कर सकते हैं। तो चलिए बहुत ही अच्छे से यहाँ पे मेरे हस्बैंड रिकॉर्डिंग कर रहे हैं, आप देखे होंगे थोड़ा सा वीडियो में। सो उन्होंने बहुत हेल्प की है इस वीडियो, इस सारी ड्रेपिंग वीडियो शूट करने में। देखिए यहाँ पे आपको लग रहा होगा कि सारे प्लीट्स बहुत ही अच्छे से मैनेज हो गए हैं। देखिए एक बार क्या होता है कि आप साड़ी पहन के तुरंत इसको निकालते नहीं है ना, थोड़ी देर आपको टिके रहने के लिए आपको क्या करना है कि जो इस साड़ी का जो सबसे ऊपर का ये पार्ट है, मतलब कि सबसे ऊपर वाला प्लीट्स है, इसको हटा देना है। आपको मैं दिखाती हूँ कैसे हटाना है। इसको यहाँ से इस तरह से हटा देंगे। बाकी अंदर के जो सारे प्लीट्स हैं ना, मैं आपको क्लियर करके दिखाना चाहती हूँ, इसलिए मैंने वीडियो में इस तरह से किया है। इसके बाद आप कोई छोटा बड़ा कोई भी सेफ्टी पिन लेके यहाँ पे आप लगा दीजिए। इससे क्या होगा कि आपके प्लीट्स मतलब चार छः घंटे आठ घंटे जब तक आप साड़ी पहने हैं, बिल्कुल पल्लू के प्लीट्स भी वैसे कि वैसे ही टिके रहते हैं, बिल्कुल इधर उधर नहीं होता है। आप चाहे जितना डांस करो, काम करो, कुछ भी करो। सो देखिए ये पिन आपको बिल्कुल भी नहीं दिखेगा, बिल्कुल हाइड है और आपके सारे के सारे प्लीट्स बहुत ही अच्छे से अरेंज हुए रहते हैं, चाहे जितनी देर आप साड़ी पहन के रखें। तो यहाँ पे मैंने जो पल्लू में सबसे पहला वाला सेफ्टी पिन लगा दिया था उसको मैंने रिमूव कर दिया है।
एक एक प्लीट्स आपको सामने से नज़र आ रहा होगा, बिल्कुल टाइट फिटिंग मैंने सारी ड्रेप की हुई है। और ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके और सबके पास शेयर कर दीजिए। मिलती हूँ किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। ओम साई राम, अपना ध्यान रखना।